नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। FII की तरफ से दबाकर खरीदारी हो रही है इवन जून में भी। जी हाँ, मई में, अप्रैल में अगर आप डेटा को देखोगे तो वहाँ पर थोड़ा सा उनकी तरफ से प्रेशर हमको दिख रहा था, लेकिन फिर से वापस अगर आप शुरू के चार सेशंस की बात करोगे तो यहाँ पर 8000 करोड़ की खरीदारी FII की तरफ से की गई है। आप यहाँ पर देख सकते हो first four trading session of June में FII की तरफ से आप देख सकते हो 8000 करोड़ की खरीदारी की गई है। इस डेटा के लिए द हिंदू को पूरा साभार, तो हिंदू वालों आपके लिए मैं भी डिस्क्लेमर दे रहा हूं कि आपने बहुत अच्छे से डेटा अवेलेबल कराया है। काफ़ी चीज़ें मैं आपको समझा पाऊंगा इस डेटा के बिहाफ पे, ठीक। बहुत ध्यान से समझिएगा चीज़ों को। मैं जो आपको बता रहा हूँ इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि FII का जो रोल है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। अब आप एक चीज़ सोचिए कि जो बंदा लगातार पैसा डाल रहा है बाजार में और उसकी हेल्प से बाजार ऊपर है, अगर उसका मूड ख़राब हुआ तो वही बाजार को पटकेगा। क्या हम उसका मूड, माहौल भांप सकते हैं? नहीं भांप सकते। अब वो इतना पैसा क्यों लेकर आ रहा है बाजार में? यहाँ पर कुछ बातें कही जा रही हैं मॉर्निंग स्टार के मैनेजर रिसर्च के द्वारा कि भाई साहब इंडिया में जो वैक्सीन ड्राइव है उसके सक्सेस को देखते हुए, कई सारी सिचुएशन को देखते हुए, कोविड के केसेस को देखते हुए जो कम हो रहे हैं, इसलिए FII यहाँ पर पैसा डाल रहे हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी चीज़ है वो हमसे छुप रही है, वो ये कि लिक्विडिटी इंडिया में ही नहीं अमेरिका में भी या इवन अन्य कंट्रीज़ में भी बहुत तगड़े से बढ़ाई गई है। इवन कुछ कंट्रीज के कंट्रीज़ के द्वारा बहुत बड़े लेवल पे पैसा भी छापा गया है, समझ रहे हैं। तो इसी सिनारियो में जब FII के पास पैसा है वो यहाँ पर डाल रहे हैं, तो यहाँ पर कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए कि उनके सपोर्ट की मदद से ही हम जो है इतना ऊपर सस्टेन कर पा रहे हैं, क्योंकि हमारे DII जो हैं वो बिकवाली पे उतारू हो गए हैं। आप अगर जाकर देखोगे तो आपको खुद ये चीज़ पता चलेगी। कल की बाजार वाली वीडियो आएगी, उसमें मैं आपको डेटा भी समझाऊंगा कितनी खरीदारी और बिकवाली की गई है FII DII के द्वारा। आप सोचिए 1500 करोड़ के आसपास की अभी पिछले ट्रेडिंग सेशन में FII ने खरीदारी की है, जो कि एक बहुत अच्छा नंबर है। अगर आप पिछले दो महीनों का डेटा देखोगे तो वहाँ पर थोड़ा सा मतलब ऐसा था कि हल्का माहौल लग रहा था, लग रहा था कि अब FII बेचना ना चालू कर दें, एक बार के लिए कंफ्यूजन लग रही थी। देखो इस चीज़ में हम कभी श्योरिटी नहीं ला सकते कि FII कब बेचना चालू करेंगे, लेकिन यहाँ से जो बात मैंने आपको बताई कि अगर किसी के दम से बाजार यहाँ खड़ी है तो उसी के दम से बाजार गिर भी जाएगी। क्या हम उसके लिए तैयार हैं? ये अलर्ट मैं बार बार आपको एक ही चीज़ पर आकर क्यों दे रहा हूँ, बहुत ध्यान से समझिएगा कि कहीं आप गलत डिसीजन ना लेकर बैठ जाओ ऐसे माहौल में, समझ रहे हो। इसीलिए मैं ये ढेर सारी वीडियोस आपके लिए क्रिएट कर रहा हूं कि आप किसी को भी देखकर एक चीज़ समझ सको कि बाजार में वैल्यूएशन नाम की चिड़िया होती है, जिसको समझना बहुत ज़रूरी होता है। जो इसको नहीं समझेगा वो तकलीफ में जाएगा। अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं। अगर आप अप्रैल की महीने की बात करो तो वहाँ पर FII ने बाजार से पैसा निकाला था, वो उनको प्रॉफिट बुकिंग का मौका भी हमको देना चाहिए, लेकिन उस लेवल पे नहीं निकाला कि वो बाजार क्रैश कर जाए। अब देखिए FPI जो हैं, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स जो हैं, वो लगातार पैसा डाल रहे हैं अक्टूबर से। अक्टूबर से लगातार भारतीय बाजारों में पैसा आ रहा है, लगभग 2 लाख करोड़ रुपए वो भारतीय बाजार में डाल चुके हैं। बहुत ध्यान से समझिएगा। और अगर आप 2021 की बात करो तो पचपन हज़ार करोड़ रुपए डाले हैं। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में दबाकर पैसा डाला उन्होंने, जनवरी, फरवरी, मार्च में दबाकर पैसा डाला और अभी तक अगर आप डेटा सिनेरियो देखोगे तो 2 लाख करोड़ के आसपास वो पैसा सिर्फ अक्टूबर से अभी तक डाल चुके हैं। तो ये एक बहुत बड़ा नंबर है, क्योंकि अगर आप डेट में देखोगे जाकर तो इस पीरियड के दौरान जिसकी हम अभी शुरुआत में बात कर रहे थे, सिर्फ उन्होंने 22 करोड़ रुपए, जी हाँ, सिर्फ 22 करोड़ रुपए डाला है डेट में, जो कि बहुत कम है। इसी आर्टिकल की मैं आपसे आपको बता रहा हूँ, इसी आर्टिकल की मदद से आप भी ये आर्टिकल जाकर जरूर पढ़िएगा, आपको भी डेटा समझ में आएगा। अब इतनी बातें मैंने की, तो इन बातों का क्रक्स क्या था? क्रक्स ये है कि ग्लोबल लिक्विडिटी की हेल्प से हमारी बाजार को भी हेल्प मिल रही है। विदाउट एनी डाउट यहाँ पर जिनके पास स्टॉक्स हैं उनको बहुत अच्छे लेवल्स मिल रहे हैं प्रॉफिट बुकिंग के, या फिर उनको कम से कम प्रॉफिट ऑन पेपर दिखाई दे रहा है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ होती है। अगर आप किसी स्टॉक में ट्रैप हुए थे, कहीं फंसे थे, कहीं आपको निकलने का मौका नहीं मिल रहा था, तो आपको ऐसे भी स्टॉक्स में मौका मिल जाता है। ठीक, अब जिनकी क्वालिटी अच्छी है वो स्टॉक्स कुछ ज़्यादा ही महंगे हो गए हैं, जिनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है वो स्टॉक्स और ज़्यादा महंगे हो गए हैं, कुछ स्टॉक्स में फालतू की हाइप बनी है। तो ऐसे सिनारियो में हमारे पास कई डिसीजन होते हैं, वो हमको लेने होते हैं। या तो हम पार्शियल प्रॉफिट बुक करें, या तो कंप्लीट प्रॉफिट बुक करें, या अपना पैसा अभी थोड़ी देर शिफ्ट कर दें, या कम से कम नया इन्वेस्टमेंट ना करें। कुछ ना कुछ हमको स्मार्ट डिसीजन लेना पड़ेगा, या तो हेजिंग करें या बहुत अच्छे से डाइवर्सिफिकेशन करें, कुछ ना कुछ हमको करना पड़ेगा। ये आपका स्मार्ट डिसीजन होगा। इस पे भी बहुत जल्द वीडियो मैं लाने वाला हूँ कि हमको ऐसे केसेस में किस सिनेरियो में क्या करना चाहिए, अगर कितना बड़ा पोर्टफोलियो हो तो हम क्या-क्या कर सकते हैं। सारे ऑप्शंस के साथ मैं बहुत ही जल्द हाजिर हूँ। आप थोड़ा सा अलर्ट मोड में रहिएगा, क्योंकि जो 2 लाख करोड़ रुपए डालकर बाजार को पूरा नीचे से ले-, लेकर ऊपर जा सकता है, वही बाजार को जब पटकेगा तो हमको हवा भी नहीं लगेगी। और एक वीडियो मैंने बनाई हुई थी कुछ दिन पहले, कुछ महीने पहले, कुछ महीने नहीं शायद एक महीने पहले, कि जब निफ्टी गिरेगी तो हवा नहीं लगेगी। गिरने गिरने की बातें ज़्यादा हो गई। अब पॉजिटिव बातें ये है कि जी हाँ, इंडिया में अगर आप सिंपली देखोगे तो को-, कोविड केसेस कम हो रहे हैं, सबसे पहली चीज़। दूसरी चीज़, वैक्सीनेशन ड्राइव सरकार काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी उस पर दिखा रही है, तो ये भी हमको बहुत हेल्प करेगा। लोगों के हाथ में पैसा है तो वो भी पैसा डाल रहे हैं, number of investors and traders भी बढ़े हैं, तो उनकी तरफ से भी काफ़ी सपोर्ट मार्केट को दिया जा रहा है। ये सब चीज़ें पॉजिटिविटी की तरफ हैं। नेगेटिविटी वाली चीज़ें मैं काफ़ी वीडियोज़ बना चुका हूँ, आप में से बहुत से लोग सोच रहे होंगे आप अचानक नेगेटिव कैसे हो गए, तो नहीं भाई, नेगेटिव नहीं हुए, आपको जेन्युइन इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, बस आप उसमें स्मार्ट डिसीजन ले सको, ये मेरे लिए बेस्ट चीज़ रहेगी। अभी के लिए इतना ही। जो चीज़ ना समझ में आई हो नीचे जरूर पूछिएगा। अगर आप हमसे एग्री नहीं करते FII वाली बात पे तो वो भी ज़रा सा बताइएगा। बहुत से रिसर्च एनालिस्ट ये कह रहे हैं कि FII का अभी जो इनफ्लो है वो और तगड़े से बढ़ सकता है, बिल्कुल बढ़ सकता है, मैं इसमें बिल्कुल, अ, इग्नोर नहीं करना चाहता इस डेटा को, लेकिन याद रखिएगा वो जितना ज़्यादा यहाँ पर अचानक से पैसा डालेंगे वो अचानक से उतना ज़्यादा ही निकालेंगे, याद रखिएगा इस चीज़ को। क्योंकि एक होता है ना कि एक, अ, स्ट्रीम बनी होती है, हाँ हम धीरे धीरे पैसा डाल रहे हैं। अब अगर ये स्ट्रीम ऐसे चल रही, फिर अचानक से ऐसे पैसा आ गया तो एक डाउनफॉल भी आता है। आप एवरेजेस को अपने जाकर कैचअप करते ही हो। आई होप आप समझोगे इस चीज़ को। जो समझ जाएगा वो काफ़ी चीज़ें डिकोड कर लेगा। अभी हम आपसे अलविदा ले रहे हैं, मिलेंगे फिर से। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर ज़्यादा पसंद आए तो किसी और को भेज देना जिससे कि उसकी भी हेल्प हो सके। अगर मन हो तो, बाकी आपकी मर्जी। नमस्कार।